हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब लोग? मेरा नाम है हरिओम सिंह और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का hariom education में। आज मैं class 6 का chapter number 6 Changes around us का लेक्चर नंबर 1 लेकर आया हूं। ये एक छोटा सा चैप्टर है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे भी आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आज है लेक्चर नंबर 1 और लेक्चर नंबर 1 में हम समझेंगे कि चेंजेज क्या होता है, चेंजेज का मतलब क्या होता है। चेंजेज का मतलब होता है बदलाव, परिवर्तन। तो हम समझेंगे कि चेंजेज कहां-कहां देखने को मिलता है, इसका एग्जाम्पल ले लेकर हम लोग समझेंगे। उसके बाद हम लोग समझेंगे कि चेंजेज कितने टाइप के होते हैं। चेंजेज बहुत सारे टाइप के होते हैं, जिसके बारे में मैं कुछ आज बताऊंगा और कुछ कल बताऊंगा अगले लेक्चर में। तो आज हम लोग सबसे पहले जो चेंज के टाइप के ऊपर बात करेंगे वो बात करेंगे रिवर्सिबल चेंज और इरिवर्सिबल चेंज। ऐसा चेंज जो फिर से रिपीट हो जाता है उसको हम बोलते हैं रिवर्सिबल, और जो नहीं होता है उसको हम बोलते हैं इरिवर्सिबल। उसके बाद हम लोग चेंजेज का और भी क्लासिफिकेशन करेंगे। चेंजेज को हम लोग दो पार्ट में और डिवाइड करेंगे। एक चेंज होगा जिसको हम बोल देंगे फिजिकल चेंज और एक और चेंज होगा जिसको हम बोलेंगे केमिकल चेंज। ठीक है, तो आज के इस बेहतरीन से लेक्चर को हम लोग शुरू करते हैं। आपको कॉपी निकालना है और कॉपी में हेडिंग डालना है Changes around us. बोर्ड साफ क्यों नहीं हो रहा है यार? हेडिंग डालिए कॉपी में Changes around us, Changes around us. Changes का मतलब क्या होता है? बदलाव, परिवर्तन। अगर मतलब लिखना है तो कॉपी में हिंदी में भी लिख लीजिए। हमारे सराउंडिंग में, हमारे चारों तरफ लगातार चेंजेज हो रहा होता है। जैसे कैसे कैसे चेंजेज होते हैं हम लोग देखते हैं। किसी चीज का शेप चेंज कर दीजिए, शेप चेंज कर दीजिए, शेप चेंज कर दीजिए, साइज चेंज कर दीजिए, किसी भी चीज का साइज चेंज कर दीजिए। साइज कैसे चेंज होगा? जैसे एक बलून है, बलून से हवा निकाल दीजिए, साइज चेंज हो गया। शेप चेंज करना है तो बहुत सारा तरीका है, जैसे आटा को गूंथ दीजिए, जो आटा का जो डो होता है जिससे रोटी बनता है ना, वो वाला डो, उसको हम लोग डो बोलते हैं। जब आटा को गूंथ दिया जाता है तो उसको डो बोला जाता है। तो उस डो से एक गोल गोल बना दीजिए, शेप चेंज हो गया। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल है जिसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। अभी शेप चेंज हो गया, साइज चेंज हो गया, फिर स्टेट भी चेंज हो जाएगा। सॉलिड, लिक्विड, गैस सब में चेंजेज आएंगे, कैसे कैसे आएंगे सब हम आज पढ़ेंगे। स्टेट में चेंज आते हैं, स्टेट में टेम्परेचर में चेंजेज आते हैं, टेम्परेचर में चेंज कैसे कैसे आते हैं उसके बारे में हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। कॉम्पोजिशन में चेंजेज आते हैं, कॉम्पोजिशन में, ठीक है, इस सब के बारे में आपको आज पढ़ना है। जैसे कि साइज में चेंज आते हैं, साइज में, साइज में कैसे चेंज आते हैं? जब आप एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई कर देते हैं किसी भी चीज के ऊपर, जब जैसे बलून के ऊपर जब आप एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करेंगे देन साइज चेंज हो जाएगा, ठीक है। साइज कैसे चेंज होगा? जब एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई कर दीजिए, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई कर दीजिएगा, देन साइज चेंज हो जाएगा। बलून के केस में देखने को मिलेगा। आपके बुक में बहुत सारा फोटो बना बना कर भी समझाया होगा, देख लीजिएगा। साइज में चेंज समझ में आ गया। जैसे शेप में चेंज कैसे आएगा, इसका एग्जाम्पल देखिए। साइज हो गया, शेप के बारे में हम लोग बात करते हैं तो शेप में आपको मैं डो वाला तो केस बताया ही। सबसे पहला एग्जाम्पल ले लीजिए रोटी के केस में, चपाती में, ठीक है, चपाती रोटी वाला डो का केस। जो आटा गूथा होता है उसमें से थोड़ा सा राउंड जैसा तोड़ा जाता है और उससे फिर रोटी तैयार किया जाता है, चेंज इन शेप, ठीक है, उसको फ्लैट कर दिया जाता है रोटी को। समझ में आ गया। उसके बाद और क्या शेप में चेंजेज होगा, जैसे आप लोग जो स्कूल में बनाते हो और उसके चक्कर में पिटाते हो, सबको पता है, पेपर का क्या बनाते हो, एरोप्लेन, एरोप्लेन जिसको उड़ाते हो और फैन में लटका देते हो, एरोप्लेन, एरोप्लेन। इसमें क्या हुआ, शेप चेंज हो गया, शेप चेंज हो गया, ठीक है। और जब फैन में लटक जाता है तो कोई ऊपर से फैन से निकालने जाता है, उसमें क्या हो जाता है, एरोप्लेन टूट जाता है। उसके बाद सब क्या करता है, उसको क्रम्पल्ड करके फेंक देता है, क्रम्पल्ड करके।
क्रम्पल्ड मतलब हाथ से पकड़ के कागज को तोड़ मरोड़ देगा, उसी को क्रम्पल्ड बोलते हैं। उसके बाद, उसके बाद फिर से जब उस पेज को खोलिएगा तो जैसा पेपर रहेगा वैसा पेपर फिर से आपको मिल जाएगा पेपर, ठीक है। तो ये सब क्या हुआ, चेंज इन शेप, ठीक है। जैसे बलून में क्या किए, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करके हवा निकाल दीजिए बलून में, वो हो जाएगा। शेप चेंज करना है, चपाती का एग्जाम्पल देख लिए। पेपर को क्या कीजिए, एरोप्लेन बनाइए, ऊपर फैन में लटकाइए और फिर उसके बाद गुस्सा आएगा, क्रम्पल करके फेंक दीजिए, ठीक है। और इसमें बच्चा सब जनरली थुराता भी है, पेपर फैन में आ, टाक लटका दिया फैन में, एरोप्लेन बनाकर, उसके बाद स्कूल में ढोलक बजता है। क्या आपका बजा है? हाँ भाई मेरा भी बजा है, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है। छाप लो। इतना समझ में आ गया सभी को? ये साफ क्यों नहीं होता है यार? हट, कपड़ा कहाँ गया? कपड़ा भी गायब हो गया। चलिए इसी से काम चलाना पड़ेगा। जब तक मैं साफ करता हूँ तब तक आप लोग डांस कर लो एक मिनट। डांस करना मतलब होता है कॉपी पढ़ो, ऐसा नहीं कि डांस करने लगे वे गाना चलाकर। चलिए बोर्ड साफ भी हो चुका है। अब ये जो चेंजेज होता है इसको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक ऐसा चेंज जो रिपीट हो जाए उसको हम बोलते हैं रिवर्सिबल चेंजेज। चेंजेज कितने टाइप के? दो टाइप के। एक हो गया रिवर्सिबल, एक हो गया इरिवर्सिबल, इरिवर्सिबल चेंजेस, और एक हो गया reversible changes. Changes which are temporary reversible. ऐसा चेंजेस जो टेम्पोररी हो उसको हम रिवर्सिबल बोलते हैं। चेंजेज व्हिच आर टेम्पोररी, ये कुछ समय के लिए हो, temporary. Changes which are temporary and can be reverse, and can be reverse, reverse उसको हम बोल देते हैं reversible change. Reverse back, back भी ला सकते हैं इसको हम लोग बाय सिंपल मेथड। ऐसा नहीं कि बहुत सारा मेथड अप्लाई करना पड़ेगा, by simple method known as reversible change, ठीक है। सिंपल मेथड से, जनरल मेथड से।
Simple method and back. इतना मोटा हो चुका है इसका ball. General method, general method से, ठीक है। चेंजेज विच आर टेम्पोररी, ऐसा चेंज जो टेम्पोररी हो, कुछ समय के लिए हो, हमेशा के लिए नहीं हो, and can be reverse back, और जो चेंज हो गया उसको हम लोग फिर से वापस ला सकते हैं बाय सिंपल मेथड। सिंपल मतलब जनरल मेथड से, उसको हम बोलते हैं रिवर्सिबल चेंज, ठीक है। जैसे पानी को फ्रिज में डाल दीजिए, पानी को फ्रिज में डाल दीजिए, आइस बन जाएगा। आइस फिर क्या होगा, मेल्ट होने के बाद पानी बन जाएगा, रिवर्सिबल चेंज। एग्जाम्पल क्या है, सॉरी, वाटर को डालिए फ्रिज में, फ्रिज में, तब क्या बनेगा, आइस बनेगा। और जब आइस को छोड़ दीजिएगा पिघलने के लिए, तब क्या बनेगा, वाटर बन जाएगा। रिवर्सिबल चेंज, वाटर से आइस बन गया, वाटर से आइस बन गया। रिवर्सिबल का सिंबल ऐसे होता है, ये है उसका सिंबल, यहाँ से यहाँ भी जा रहा है, यहाँ से यहाँ भी आ रहा है, ऐसा कहीं लिखा रहेगा, इसका मतलब होता है रिवर्सिबल। ये क्या दर्शा रहा है, क्या इंडिकेट कर रहा है, रिवर्सिबल चेंज, ठीक है। This indicates reversible change. Then we talk about irreversible change, ऐसा चेंज जो रिपीट ना हो, the changes which are not repeat, the changes which are permanent, changes which can not be back by ordinary और general method, changes which cannot be obtained by ordinary method. Ordinary, ordinary का मतलब होता है simple method, general method, normal method, ठीक है। Changes which cannot be back by ordinary method, ठीक है, बैक या ऑब्टेन्ड, ठीक है। Changes which cannot be back by ordinary method या general method known as irreversible change, ठीक है। जैसे इसका एग्जाम्पल लिख लीजिए, इसी से लिख देता हूं। मान लिए बलून है, उसमें आप पिन करके फोड़ दिए, फोड़ दिए तो फिर से आप उसको बलून बना नहीं सकते हैं। कैसा मेथड, कैसा चेंज? इरिवर्सिबल। जैसे रोटी है, जैसे रोटी जो चपाती है जो आप खाते हो, चपाती कितना रोटी खाते हो? दो, चार, दस, पाँच, कितना? बीस, तीस, कितना खाते हो? अबे बोलना कितना, बोल जोर से, बोल जोर से। तीन, गुड, तीन खाते हो तो दो और ऐड कर लो, पांच कर लो, ठीक है। और जो लोग पांच अभी खाते हो वो दो सब्ट्रैक्ट कर लो, तीन ही खाओ। कैसा आइडिया है? अच्छा आइडिया है, क्योंकि अभी जो पांच खा रहा होगा वो उसका बॉडी इतना बड़ा हो रहा होगा, तो उसको कम खाने का जरूरत है, ठीक है। रोटी और जो चपाती है उसको जब कुक कर दीजिएगा देन वो इरिवर्सिबल चेंज होगा। जब कुक कर दीजिए यानी बेक कर दीजिए, सेक साक दीजिएगा, जब रोटी तैयार कर दीजिएगा, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं इरिवर्सिबल चेंज। फिर से आप रोटी जो बना दीजिएगा उससे आप आटा नहीं बना सकते, फ्लोर नहीं बना सकते, ठीक है। इसको छाप लीजिए। अब हम लोग चेंजेज का क्लासिफिकेशन करते हैं। साफ करना बड़ी डिफिकल्ट टास्क है भाई, दोनों हाथ से साफ करूंगा, शक्ति लगाना पड़ता है। चलिए बोर्ड साफ हो गया। अब हम लोग बात करते हैं चेंजेज के बारे में, तो शांति से रह। चलिए चेंजेज के बारे में अब हम लोग बात करते हैं। चेंजेज कितने टाइप के होते हैं? चलिए मैं जल भी ग्रहण कर लिया। हम्म, अब क्या बात कर रहे थे हम लोग चेंजेज के बारे में। चेंजेज के बारे में हम लोगों ने क्या क्या अभी तक बात कर लिया। चेंजेज होते क्या है, चेंजेज कहाँ कहाँ देखने को मिलता है, रिवर्सिबल चेंज क्या होता है, इरिवर्सिबल चेंज क्या होता है। अब हम लोग बात करेंगे चेंजेज का कुछ और क्लासिफिकेशन। चेंज चेंजेस का कुछ और क्लासिफिकेशन, जैसे physical चेंज और chemical change. Chemical change सबसे पहले हम समझते हैं physical चेंज क्या होता है। ऐसा चेंज जिसमें नया सबस्टांस नहीं बनता है उसको हम बोलते हैं physical चेंज। क्या होता है? No new substance are formed, इसमें कोई भी नया सब्सटेंस नहीं बनता है। बट इसमें केमिकल चेंज में new substance are formed with different properties, इसमें नया सब्सटेंस बन जाता है जिसका प्रॉपर्टी टोटली डिफरेंट होता है, जो उसका रिएक्टेंट होता है उससे। रिएक्टेंट क्या होता है उसके बारे में हम बाद में आपको बताएंगे। जो नया सब्सटेंस बनता है, जो केमिकल रिएक्शन होता है उससे जो नया सब्सटेंस बनता है उसका प्रॉपर्टी टोटली डिफरेंट होता है। New substance are form with different properties, but here new substance are no new substance are formed. ठीक है, physical चेंज रिवर्सिबल होता है, मतलब वो रिपीट हो जाता है। ठीक है, कैसा है? Reversible change. Physical change reversible change है, बट केमिकल चेंज जो हो गया सो हो गया, इरिवर्सिबल चेंज, इरिवर्सिबल चेंज। ठीक है, इसको कभी-कभी बोला जाता है परमानेंट चेंज। परमानेंट चेंज जो हो गया मतलब कि हो गया, इसको आप फिर से कुछ कर नहीं सकते हैं, जो हो गया सो हो गया। ठीक है, physical चेंज में क्या-क्या कवर कर, क्या-क्या आता है हम लोग उसके बारे में बात करते हैं थोड़ा सा। जैसे physical चेंज में क्या-क्या चेंज हो सकता है, जैसे शेप, साइज चेंज हो सकता है, साइज, कलर चेंज हो सकता है, कलर, ऑर्डर चेंज हो सकता है। ऑर्डर का मतलब क्या होता है? गंध, गंध लिख लीजिए, मतलब लिख लिए, ठीक है। जैसे स्टेट चेंज हो सकता है, सॉलिड लिक्विड गैस, टेम्परेचर भी इवन चेंज हो सकता है, टेम्परेचर चेंज हो सकता है, ये सब क्या है जो कि चेंज हो सकता है इन physical चेंज। ठीक है, हो गया, किसी को कोई समस्या नहीं। बट इसमें क्या होता है, both physical and chemical properties are change. इसमें physical और केमिकल प्रॉपर्टीज दोनों चेंज हो जाता है, ठीक है, किसी को कोई समस्या नहीं। इसमें composition of substance doesn't change, इसमें सब्सटेंस का कंपोजिशन चेंज नहीं होता है। But here composition of substance change permanently, permanently. यहां पर जो सब्सटेंस का कंपोजिशन होता है वो हमेशा के लिए बदल जाता है, ठीक है। इसको छाप लीजिए। अब हम लोग इसका एग्जाम्पल करते हैं, तब आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। छाप लिए, छाप लिए, छाप लिए, छाप लिए, छाप लिए। चलिए, मजा आ रहा है पढ़ने में सबको? बड़ी सख्ती लगाना पड़ रहा है बोर्ड साफ करने के लिए। फट, हाथ दुख गया, लिखूंगा क्या, थक गया। देखिए हमारे प्यारे डॉगी भाई साहब सब चिल्लाने लगे। हाँ, तो कहाँ थे हम लोग? एग्जाम्पल के ऊपर। एग्जाम्पल देखना था किसका? सबसे पहले physical चेंज का। physical चेंज का एग्जाम्पल कुछ हम पहले लिख देते हैं, जैसे इवोपरेशन। इवोपरेशन क्या होता है सबको पता है, क्या होता है? वाटर का ये सब होता है, लिक्विड के केस में देखा जाता है, लिक्विड टू गैस होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं इवोपरेशन, लिक्विड टू गैस।
किसका? ये सब चलेगा वाटर का, ठीक है। लिक्विड से जब वाटर गैस में कन्वर्ट हो जाता है तो उसी को हम बोलते हैं इवापोरेशन। इवापोरेशन, किसी को कोई समस्या नहीं। सेकेंड है बॉइलिंग। बॉइलिंग, इवापोरेशन क्लियर है, लिक्विड जब गैस में कन्वर्ट हो जाता है उसको हम बोलते हैं इवापोरेशन। बॉइलिंग क्या होता है? बॉइलिंग बताइए, इवापोरेशन और बॉइलिंग में डिफरेंस क्या होता है बताइए, बताइए बताइए बताइए। ये भी है लिक्विड टू गैस, दोनों का डिफरेंस आपको पता करके बताना है, इवापोरेशन और बॉइलिंग का, ठीक है। मैं बताऊंगा अगले लेक्चर में, ऐसे टेंशन नहीं लेने का। फिर आता है कॉन्डेंसेशन। कॉन्डेंसेशन क्या होता है? कॉन्डेंसेशन, कॉन्डेंसेशन का स्पेलिंग गलत है, इसको सही कीजिए, ठीक है। कॉन्डेंसेशन, कॉन्डेंसेशन क्या होता है बताइए? गैस टू लिक्विड, किसी को कोई समस्या नहीं, गैस टू लिक्विड। आपको बोलना है, मैं बोर्ड पर से हटता हूं उस टाइम आपको बोलना है, ऐसा नहीं कि देख रहे हैं सोच रहे हैं कहीं पर ध्यान है। मैं पूरा समराइज करवाऊंगा आपको अगले लेक्चर में, ये सब फिर से बताऊंगा अगले लेक्चर में। ऐ-, ऐसा भी नहीं करना कि अगले लेक्चर के लिए बैठ के रहना, जो अभी नहीं समझेंगे अगले लेक्चर में हम समझ लेंगे, ऐसा भी नहीं बनना है। फिर फोर्थ आता है फ्रीजिंग। फ्रीजिंग क्या होता है? लिक्विड टू सॉलिड, ठीक है, liquid to solid, liquid to solid. कल मैं आपको कुछ क्वेश्चंस भी दूंगा, ठीक है, इसलिए पढ़ के रखिए। फिर आता है सब्लिमेशन। सब्लिमेशन क्या होता है? Solid to direct gas, not liquid, direct gas, ठीक है। मेल्टिंग क्या होगा? मेल्टिंग होगा सॉलिड टू लिक्विड। ये सब क्या एग्जाम्पल है, ये सब क्या लिखवाना जरूरत है? जरूरत है, ठीक है, क्योंकि ये सब आपको काम देगा आगे। क्या क्या हो गया, कुछ छूट रहा है? इवोपोरेशन हो गया, बॉइलिंग हो गया, कॉन्डेंसेशन हो गया, फ्रीजिंग हो गया, सब्लिमेशन हो गया, मेल्टिंग हो गया, ठीक है। चलिए और भी कुछ होता है जैसे पाउडरिंग। पाउडरिंग मतलब किसी भी चीज को पकड़ के पाउडर बना दीजिए, जैसे चीनी को पाउडर बना दीजिए। जब चीनी को पाउडर बनाइएगा देन उसका physical प्रॉपर्टी सेम रहेगा, physical प्रॉपर्टी, ठीक है, सिर्फ शेप और साइज चेंज हो जाएगा। क्या होगा? शेप and size changes. जैसे जो चीनी होता है, जो आप खाते हो, चीनी का पाउडर भी मार्केट में अवेलेबल होता है, चीनी का पाउडर, ठीक है, पाउडर फॉर्म में। तो वो दोनों खरीदिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। पाउडर बनाइए, क्या फर्क पड़ता है, शेप और साइज सिर्फ चेंज हो जाएगा। चीनी पहले राउंड राउंड था, अब राउंड राउंड था, क्यूब शेप का होता है, उसको उसका पीस छोटा छोटा कर दिए हम लोग पिटाई कर करके, ठीक है। कंपोजिशन बा तो सेम रहेगा ना भाई, कंपोजिशन तो सेम ही रहेगा, but composition remain same, composition तो सेम ही ना रहेगा, कंपोजिशन सेम ही ना रहेगा, ठीक है। कितना एग्जाम्पल हो गया? सात हो गया। और बताऊं क्या एग्जाम्पल, चलिए इसको पहले लिखिए, जैसे और भी लिखिए, और लिखिएगा, जैसे पेज को पकड़ के फाड़ दीजिए, टीयरिंग, पेज को पकड़ के फाड़ दीजिएगा और फिर से जब उसको जोड़िएगा टेप उप मार के तो फिर से पेज रह ही जाएगा, उसका केमिकल कंपोजिशन चेंज नहीं होगा, इसलिए वो फिजिकल चेंज है, ठीक है। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। इसको पहले छाप लीजिए। अब हम लोग बात कर लेते हैं केमिकल चेंज के बारे में। चलिए केमिकल चेंज के बारे में, जैसे मोमबत्ती का जलना, burning of candle, burning of candle, जैसे germination of seed, germination of seed, जो सीड एक बार जम गया वो फिर से वापस नहीं आएगा। फिर से हम पूरे एक्सप्लेन करेंगे, जो जो आपको मैं डेफिनेशन बताया सबको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। क्या क्या हो गया? Burning of candle, germination of seed. जैसे और भी लिखिए, कुकिंग ऑफ फूड, खाना बनाना, कुकिंग ऑफ फूड, ठीक है। यही सब एग्जाम्पल और भी लिखिएगा तो लिख लीजिए। लोहा में जंक लग जाना, रस्टिंग, किसका? लोहा का। और लिखिएगा इसमें एग्जाम्पल हो गया, इसको पहले छापिए। चलिए इसका और हम कुछ एग्जाम्पल आपको बताते हैं, किसका? फिजिकल चेंज का। नाइन नंबर एग्जाम्पल, इतना पहले छापिए, नाइन नंबर से नीचे ही पेज के नीचे कंटिन्यू कीजिएगा, ठीक है। जैसे glowing of electric bulb, glowing of bulb, जो आपके घर में बल्ब जल रहा है, इलेक्ट्रिक बल्ब, जब वो जलता है तो कैसा चेंज? Physical change. क्यों है फिजिकल चेंज? क्योंकि कलर चेंज होगा, टेम्परेचर थोड़ा इंक्रीज होगा, क्या होगा? रूम का आपका कलर चेंज हो जाएगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा, और क्या होगा, कुछ नहीं। जब बल्ब जलाइएगा तो टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ जाता है रूम का। और कुछ बता दूं क्या, जैसे और भी लिखिएगा तो कुछ छूट रहा है, और भी बता दूं। चलिए दस नंबर और एक लिख लीजिए, डिजोल्यूशन। डिजोल्यूशन मतलब डिजोल्व कर दीजिए किसी भी चीज को, डिजोल्व कर दीजिए। जैसे तू आजा, क्या चीज क्या चीज डिजोल्व कीजिएगा, नमक, पानी, चीनी भी डाल दीजिए इसमें, शुगर भी डाल दीजिए, पर जगह ही नहीं है, यहां पर लिख देता हूं, sugar plus salt plus water, dissolution हो गया इसका। इसको आप सिंपल मेथड से सेपरेट कर सकते हैं। चलिए फिजिकल चेंज का हम आपको क्या डेफिनेशन बताए थे, जो जो डिफरेंस बताया था उसका देखिए। सबसे पहला क्या है, no new substance are form. बताइए इवोपरेशन में नया सब्सटेंस बना, नहीं बना। यहां नया सब्सटेंस बना बॉइलिंग में, नहीं बना। कंडेंसेशन में नया सब्सटेंस बना, नहीं बना। फ्रीजिंग में नया सब्सटेंस बना, नहीं बना। सब्लिमेशन में नया सब्सटेंस बना, नहीं बना। मेल्टिंग में नया सब्सटेंस बना, नहीं बना। पाउडरिंग में नया सब्सटेंस बना, नहीं बना। टीयरिंग जब पेपर फाड़ दिए नया सब्सटेंस बना, नहीं बना। जब बल्ब जल गया तो नया सब्सटेंस बना, नहीं बना। जब डिजोल्व कर दिए चीनी पानी वाटर सबको तो नया सब्सटेंस बना, नहीं बना। गुड, समझ में आया? चलिए और केमिकल चेंज का पहला डिफरेंस पढ़िए, new substance form with new properties. नया सब्सटेंस बनेगा बट उसका प्रॉपर्टी टोटली डिफरेंट होगा। देखिए जब कैंडल जला दीजिएगा तो वो पिघल कर मोम बन जाएगा, फिर से वो क्या कैंडल बन सकता है ना, नहीं बनेगा। जो सीड एक बार जम गया फिर से वो जमे, फिर से वो सीड बन जाएगा क्या? जो सीड जम जाएगा प्लांट निकल जाएगा, फिर से वो सीड बन सकता है ना। जो खाना आप एक बार बना दीजिएगा फिर से चाहिएगा खाना वो मिल जा, जैसे सब्जी को बना दिए कुक कर दिए, क्या सब्जी मिलेगा फिर से ना। लोहा में जो जंक लग गया क्या फिर से आपको मिलेगा लोहा ना। चलिए समझ में आ गया। ये कैसा चेंज है? Reversible, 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 reversible. ठीक है, इसको भी रिवर्स किया जा सकता है, पाउडर से फिर से बनाया जा सकता है। But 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 burning of candle कैसा? Permanent, irreversible. Germination of seed irreversible, permanent. Cooking of food permanent, irreversible. Rusting of iron कैसा? परमानेंट। ठीक है, इरिवर्सिबल, जो हो गया सो हो गया, किसी को कोई समस्या नहीं। यहां पर क्या क्या चेंज हो रहा है, जैसे स्टेट चेंज हो रहा है, शेप साइज ऑर्डर ये सब क्या होगा, चेंज होगा। मैं बताया था आपको। यहाँ पर क्या हो रहा है, ये सब में क्या चेंज हो रहा है, melting, sublimation, freezing, condensation, boiling, evaporation, इस सब में क्या चेंज हो रहा है, स्टेट चेंज हो रहा है। क्या चेंज हो रहा है, इतना एग्जाम्पल में स्टेट चेंज हो रहा है, लिख दो क्या, स्टेट चेंज हो रहा है। स्टेट क्या होता है सबको पता है, स्टेट कितना होता है, तीन होता है, सॉलिड, अबे ये सब पता है कि नहीं, लिक्विड, गैस, ठीक है। पाउडरिंग, पाउडर हम लोग कर रहे हैं, फिर से वही रह जाएगा, पेपर को फाड़ दिए वही रह जाएगा, ये सब हो गया, ठीक है। किसी को कोई समस्या, कोई समस्या नहीं। बट यहां पर फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी दोनों चेंज होगा। जो सीट जैसा देखने में था वैसा बाद में नहीं रहेगा, जो कैंडल जैसा पहले देखने में था वैसा नहीं रहेगा, जो खाना पहले जैसा था वैसा नहीं रहेगा, लोहा जैसा था स्टार्टिंग में वैसा नहीं रहेगा आफ्टर रस्टिंग, ठीक है, समझ में आ गया। यहां पर कॉम्पोजिशन सब्सटेंस का चेंज नहीं हुआ है, कॉम्पोजिशन क्या है, चेंज नहीं हुआ है, कॉम्पोजिशन सब में क्या है, सेम है, बट यहां पर कॉम्पोजिशन भी चेंज हो गया है, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर को हम यहीं समाप्त करते हैं। अगले लेक्चर में चेंजेज के और भी हम लोग टाइप्स के ऊपर बात करेंगे। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए all the best, bye bye.